तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम UPSSSC PET का जो पेपर हुआ है 24 अगस्त 2021 में, ठीक है, आ, ये जो 24 अगस्त को पेपर हुआ था फर्स्ट पाली में, ठीक है, ये Paper Code H वाला जो है एस Paper Code को हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे, ठीक है। आ, सारे क्वेश्चन के जो आंसर हैं वो कौन-कौन से हैं, सटीक आंसर मैं बताऊंगा इस वीडियो में, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने फर्स्ट पाली, पाली में एग्ज़ाम दिया है तो आप लोग चेक कर सकते हो अपने अपने क्वेश्चन पेपर से। तो ये ऑफिशियल पेपर है जो कि वेबसाइट पर आ चुका है, ठीक है, आ, सारे SHIFT के। तो ये जो पेपर है ये कोड H वाला पेपर है, ठीक है। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों का जो फर्स्ट ये क्वेश्चन आया था एक से लेकर पाँच तक, ये डीआई के क्वेश्चन थे, ठीक है। तो टोटल बीस क्वेश्चन थे डीआई के क्रम वाइज, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहला और पहले से पाँच तक जो क्वेश्चन है उसको चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो पहला क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आप लोगों का वन टू थ्री सिक्स, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर छात्रों को भूगोल की अपेक्षा इतिहास में कम अंक मिले, मतलब किन किन छात्रों को भूगोल की अपेक्षा इतिहास में कम अंक मिले, तो एक को मिला, दो को मिला, तीन को मिला और छः को मिला, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ पर दिया है भूगोल में छात्र तीन से चार के मध्य अंक की प्रतिशत बढ़त क्या है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आंकड़े अपर्याप्त है, इनसफिशियंट डेटा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आंसर केवल बता रहा हूँ, जब इसका Official answer key आ जाएगा तो मैं टोटल क्वेश्चन पेपर जो है SHIFT 1 का और SHIFT 2 का, ठीक है, उन सभी क्वेश्चन पेपर को मैं सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। तो अभी केवल आंसर जान लीजिए। तो यहाँ पर दूसरे का जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद से यहाँ पर थर्ड वाला जो क्वेश्चन है यहाँ पर दिया गया है इतिहास भूगोल के अधिकतम अनुपात और न्यूनतम अनुपात का अंतर क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा वन पॉइंट टू ज़ीरो, ओके। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, यहाँ दिया है छात्र चार को भूगोल में साठ अंक मिले हैं तो उसके इतिहास में अंक कितने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का पचहत्तर हो जाएगा, okay, seventy five, option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था कितने छात्रों ने भूगोल की अपेक्षा इतिहास में ज़्यादा अंक अर्जित किए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A three, okay. तो यहाँ पर तीन छात्र ऐसे थे जिन्होंने भूगोल की अपेक्षा इतिहास में ज़्यादा अंक अर्जित किए हैं, ओके। उसके बाद से नेक्स्ट जो डीआई वाले क्वेश्चन थे यहाँ पर दोस्तों जो छठा है वो था पहले चार वर्षों के उत्पादन की तुलना में अंतिम चार वर्षों के कच्चे ऊन का उत्पादन परसेंटेज बढ़ गया। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का जो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा वो हो जाएगा ट्वेंटी टू पॉइंट टू परसेंट बढ़ गया, ओके। उसके बाद से नेक्स्ट था आठ वर्षों के दौरान औसत उत्पादन था। तो यहाँ पर दोस्तों जो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा option number A sixty two point five million ton, okay. उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ दिया गया है उत्पादन में पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम प्रतिशत घटत किस वर्ष रही। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का हो जाएगा आ, आठ का यहाँ पर दिया है 2017, 18, 14, 15, 18, 19 और उसके बाद से दिया है यहाँ पर 2013, 14। तो यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी जो है इसमें पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम प्रतिशत घटत वर्ष रही, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो, यहाँ पर देख लीजिए 2018-19 में सबसे ज़्यादा घटत वर्ष रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों का यही करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर ये रहा, यहाँ पर दिया है 2014-15 में कच्चे ऊन का उत्पादन 2019-20 के उत्पादन का कितना था। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा three point four sorry three upon four. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट था कच्चे ऊन के उत्पादन में उच्चतम वृद्धि का वर्ष क्या था। तो यहाँ पर दोस्तों जो करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था 2017 से लेकर 18 तक, ठीक है। उसके बाद से जो नेक्स्ट डीआई वाला क्वेश्चन था वो 11 से लेकर 15 तक था, इस पर बेस्ड पाँच क्वेश्चन थे। तो यहाँ पर 11 वाला जो क्वेश्चन था इसका जो करेक्ट आंसर था दोस्तों वो था आप लोगों का यहाँ पर 19.05, ओके। उसके बाद से जो 12 वाला आंसर था यहाँ पर दोस्तों आ, किस सेल्समैन का 2018 में कमीशन 2015 की तुलना में उच्चतम वृद्धि दर्शाता है। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर बी सी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 12 का सी हो जाएगा, सॉरी बारह का बी हो जाएगा, ठीक है, जिसमें ये सी वाला जो है ये उच्चतम वृद्धि दर्शाता है, ओके। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ दिया है निम्न में से किस वर्ष में किसी भी सेल्समैन द्वारा अर्जित उच्चतम और न्यूनतम कमीशन का अंतर अधिकतम कितना है। तो किस वर्ष में अधिकतम है, तो यहाँ पर दोस्तों जो आप लोगों का करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था 2019, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट था वर्ष 2019 में सेल्समैन डी द्वारा अर्जित कमीशन ए द्वारा अर्जित कमीशन का लगभग कितना प्रतिशत है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का जो करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था इनमें से कोई नहीं, ठीक है, 21, 18, 52, ठीक है, ये सारे नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, none of the none of the above, ठीक है, नन ऑफ these, okay. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का था पंद्रह, किस वर्ष में सेल्समैन सी द्वारा अर्जित कमीशन पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम वृद्धि दर दर्शाता है। तो यहाँ पर दोस्तों सत्रह था, उन्नीस था, सोलह था, अट्ठारह था। तो यहाँ पर दोस्तों जो करेक्ट आंसर था वो था आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी 2016 में अधिकतम वृद्धि दर्शाता है, ओके। उसके बाद से नेक्स्ट डीआई वाला जो क्वेश्चन था वो 16 से लेकर 20 तक था। तो यहाँ पर दोस्तों ग्रा यहाँ पर चार्ट दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर इस चार्ट के आधार पे चलिए इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर 16 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, अगस्त में खुले खातों की संख्या जून में खुले खातों की संख्या के लगभग कितने प्रतिशत कम या ज़्यादा थी। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का जो करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था आप लोगों का option number A thirty five point three, okay.
उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ दिया है मई से सितंबर तक एंजल में खुले खातों की संख्या से जेरोधा में खुले खातों की संख्या का अनुपात क्या है। तो अनुपात जब आप लोग निकालोगे तो इसका अनुपात जो आने वाला है दोस्तों वो आएगा ऑप्शन नंबर बी 1.04, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। ओके, सत्रह का बी आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस शेयर ब्रोकर में खुले खातों की औसत संख्या महत्तम है, तो शेर खान, जेरोधा और एंजल ट्रेडबुल दिया था। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था इसका वो था option number D Tradbull. Okay, उसके बाद से नेक्स्ट था इस डी आई पर बेस्ड जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था दोस्तों ट्रेडबुल में खुले खातों की संख्या का औसत शेर खान में खुले खातों की संख्या की औसत का लगभग कितना था। तो यहाँ पर दोस्तों जो करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का वो था option number C fifty seven point eight two, ठीक है, fifty seven point eight two ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट था इस डी आई पर जो लास्ट बेस्ड जो लास्ट क्वेश्चन था वो था आप लोगों का ट्वेंटी नंबर, निम्नलिखित में से किस महीने में खुले खातों की संख्या की औसत महत्तम है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों सितंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ओके, तो ये डी आई वाले बीस क्वेश्चन थे। अ, अगर आप लोगों ने सही सही किया होगा तो बीस के बीसों क्वेश्चन आप लोग ज़्यादा कठिन नहीं था। पहला वाला जो डी आई वाला क्वेश्चन था अनुपात वाला, ठीक है, वो थोड़ा कठिन था, लॉजिकली वो क्वेश्चन था, बाकी सारे ईजी थे, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर ट्वेंटी वन से जीके को, जीके से और जीएस से जो क्वेश्चन आए हुए थे। यहाँ पर पहला क्वेश्चन था ट्वेंटी वन वाला, निम्न में से कौन से संत शिवाजी के समकालीन थे। तो यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी तुकाराम थे, ठीक है, शिवाजी के समकालीन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे। तो यहाँ पर दोस्तों option number A Lord Warren Hasting हो जाएंगे, बिल्कुल करेक्ट आंसर, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर चरक संहिता संबंधित है, तो ये संबंधित है दोस्तों चिकित्सा से, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन था, एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन था भारत में शासन करने वाले दिए गए शासकों का कला ये काल क्रमानुसार सही क्रम क्या है। तो यहाँ पर जो सही क्रम हो जाएगा, पहले आएंगे इल्तुतमिश, सेकंड पे अलाउद्दीन खिलजी, उसके बाद से शेरशाह सूरी, फिर अकबर। तो इल्तुतमिश चार हैं, तो यहाँ पर चार तीन एक दो, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, चार तीन एक दो। ओके, उसके बाद से चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, ठीक है, यहाँ पर दिया है ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से किसे जाना जाता है, तो दादा भाई नौरोजी को जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, ठीक है। अगर आप लोगों ने थोड़ा सा मेहनत किया होगा तो ये क्वेश्चन सही किए होंगे। उसके बाद से नेक्स्ट था उन्नीस सौ पंद्रह सोलह से में किसके नेतृत्व में दो होम रूल लीग शुरू की गई थी, तो यहाँ पर दोस्तों एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद से नेक्स्ट था यहाँ पर दोस्तों दिया है निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है, तो यहाँ पर दोस्तों ये वाला जो ऑप्शन नंबर ए है एडी सत्रह सौ नौ औरंगजेब की मृत्यु। तो औरंगजेब की मृत्यु जो हुई थी दोस्तों ये हुई थी सत्रह सौ सात में, ठीक है, यहाँ पर सत्रह सौ नौ दिया है तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर option number B right answer था। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ पर दिया है करो या मरो का नारा किसने दिया? तो करो या मरो का नारा दिया था महात्मा गांधी ने, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, यहाँ पर मिलान करना था, तो यहाँ पर इसको मिलान करना था। तो यहाँ पर दोस्तों जो उनतीस नंबर वाला क्वेश्चन था, ये थोड़ा अगर आप लोग थोड़ा सा मेहनत किए होंगे तो इसको भी सही किए होंगे। तो यहाँ पर मैं बता दूँ, यहाँ पर ब्रह्म समाज जो है, ठीक है, ब्रह्म समाज ये राजा राम मोहन राय से कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। रामकृष्ण मिशन जो है ये स्वामी दयानंद, स्वामी विवेकानंद से, उसके बाद से आर्य समाज दयानंद सरस्वती से, सत्य शोधक समाज ये ज्योति ज्योति राव फूले, ठीक है, ये हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो ऑप्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट वाला है थर्ड, उसके बाद से यहाँ पर थर्ड है, उसके बाद से बी वाला है रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद, बी वाला है वन, उसके बाद से सी आर्य समाज है, तो आर्य समाज आप लोगों का हो जाएगा दयानंद सरस्वती, उसके बाद से सी का टू हो गया, उसके बाद से डी का फाइव। तो ये ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ दिया है सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये चिनाब नदी पर स्थित है। उसके बाद से नेक्स्ट था यहाँ पर बसंत विषुव होता है, तो ये 21 मार्च को होता है। उसके बाद से नेक्स्ट था यहाँ पर राजस्थान में खेतड़ी परियोजना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो तांबे के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर दोस्तों, जब सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया तो इस पद का प्रस्ताव किसे दिया गया? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर था। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ दिया है निम्नलिखित में से कौन सी हिमालयी नदी तंत्र नदियां हैं? तो यहाँ पर दोस्तों कावेरी, गंगा, ब्रह्मपुत्र और गोदावरी दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों गंगा और ब्रह्मपुत्र सही हो जाएंगे। तो ऑप्शन में कहीं पे यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर देख लीजिए option number A second and third, तो ये ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये था बैंक दर से इकोनॉमी से, ठीक है। तो यहाँ पर बैंक दर का अर्थ क्या होता है दोस्तों? तो इसका अर्थ होता है देश के केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर होता है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, तो ये असम में स्थित है। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ दिया है कि इनमें से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में संसाधनों पर निजी अधिकार होते हैं और आर्थिक गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य लाभ अर्जित करना होता है? तो ये होता है दोस्तों पूंजीवादी में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था दोस्तों सौ रुपये के नोट पर किसके द्वारा हस्ताक्षरित होते हैं? तो ये आरबीआई के गवर्नर का इस पर हस्ताक्षर होता है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर दोस्तों, यदि आरबीआई नगद कोषानुपात को घटा दें तो साख सर्जन पर क्या असर पड़ेगा? तो ये बढ़ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था।
उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, पॉलिटी से भारत के संविधान में जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता किसमें शामिल है, तो ये दोस्तों राज्य सूची में शामिल है, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट था, भारत में पंचायती राज व्यवस्था इसके अंतर्गत रखी गई है, तो ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व के द्वारा के अंतर्गत रखी गई है पंचायती राज। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट था यहाँ पर दोस्तों फुल फॉर्म से क्वेश्चन था, फेमा का पूर्ण रूप क्या होता है, तो ये होता है दोस्तों foreign exchange management act, option number A बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट था दोस्तों यहाँ पर निम्न में से किसने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव रखा, तो ये जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को रखा था। नेक्स्ट था दोस्तों भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों में आ, का वर्णन है, तो यहाँ पर दोस्तों अनुच्छेद उनतीस हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये था, ठोस चालक में धारावाहक होते हैं तो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर था, आर्टिकल से शिक्षा का अधिकार एवं एक मौलिक अधिकार है जो कि संबंधित है दोस्तों ये अनुच्छेद 21 ए से, ठीक, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर साइंस से क्वेश्चन था, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है, तो ये होता है दोस्तों सी ए ओ सी एल टू, ठीक है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड इसका रासायनिक नाम होता है ब्लीचिंग पाउडर का, ऑप्शन नंबर ए सही था। उसके बाद से नेक्स्ट था अट्ठारह कैरेट सोने में खरे सोने का प्रतिशत कितना होता है, तो ये पचहत्तर परसेंट होता है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था दोस्तों संतरे में बहुतायत में होता है तो विटामिन सी होता है, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। ये मैथ से क्वेश्चन था, बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, ठीक है, अगर आप लोगों ने थोड़ा सा प्रैक्टिस किया होता तो इसको आ, सही करके आए होते, ठीक है, और उम्मीद करता हूँ सही किए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा ये पूछा है, तो यहाँ पर तीन सौ चौबीस जब आप लोग सॉल्व करेंगे तो तीन सौ चौबीस आएगा, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था दोस्तों यहाँ पर प्रकाश वर्ष किसके मापन की इकाई है ये पूछा था, तो ऑप्शन नंबर डी एक वर्ष में निर्वात में प्रकाश के द्वारा चली गई दूरी को कहते हैं, ठीक है, तो इसको प्रकाश वर्ष बोलते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। ओके, <clears throat> उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा 52, ठीक है, ये भी मैथ से क्वेश्चन था, ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर था दोस्तों वो था फोर माइनस रूट में फिफ्टीन, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो यही आप लोगों का आएगा। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये था, टीवी सेट का मूल्य तीस परसेंट घटाने पर उसकी बिक्री बीस परसेंट बढ़ गई है, तो दुकानदार की आय पर कितना परसेंट, दुकानदार की आय पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, तो 16 परसेंट घटेगा, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। सॉल्व करेंगे तो आप लोगों का ये आ जाएगा, ठीक है, आंसर की आने दीजिए ऑफिशियल, ठीक है, तो मैं इसको सॉल्व करवाऊंगा दोनों SHIFT के पेपर को, ठीक है, तो इसको विस्तृत रूप से सॉल्व करवाऊंगा, तब आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट था दोस्तों चार खिलाड़ियों की औसत उम्र 18.5 वर्ष है, अगर कोच की उम्र भी इसमें शामिल की जाए तो औसत उम्र 20 परसेंट बढ़ जाती है, तो कोच की उम्र क्या है, तो यहाँ पर दोस्तों सैंतीस वर्ष हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से यहाँ पर दोस्तों ये वाला जो क्वेश्चन था ये ए प्लस बी का होल क्यूब के, के फार्मूले पर था, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों एट हंड्रेड एट्टी फाइव को वन वन फाइव में जब ऐड करेंगे तो वन थाउजेंड आएगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया था हिंदी से पर्यायवाची दर्प का पर्यायवाची कौन सा है, ठीक है, तो यहाँ पर अहंकार हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद से नेक्स्ट था मन को हरने वाला वाक्य के लिए नीचे दिए गए विकल्प में से एक शब्द चुनिए, तो मनोहर हो जाएगा, मन को हरने वाला। उसके बाद से यहाँ पर नीचे दिया था मुहावरा गागर में सागर भरना, तो थोड़े में बहुत कहना, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। नेक्स्ट था शुद्ध वर्तनी का चयन करें, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का महत्वाकांक्षा हो जाएगा option number D. Okay, next था एकल का विलोम क्या होता है, तो एकल का विलोम होता है बहुल, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। उसके बाद से कुछ पैसेज दिए थे यहाँ पर इंग्लिश से, ठीक है, तो इस पर बेस्ड तीन क्वेश्चन थे और दो क्वेश्चन आप लोगों के एंटोनिम्स और सिनोनिम्स पर थे, ठीक है, तो 61 टू 63 यहाँ पर पैसेज पर बेस्ड थे। तो यहाँ पर जो 61 का जो राइट आंसर हो जाएगा पीटी नेहरू इंजवाइट, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का हो जाएगा doing all these of and much more, option number B correct था। उसके बाद से नेक्स्ट था यहाँ पर दोस्तों which of the following statement reflect PT Nehru point of view, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का जो राइट आंसर हो जाएगा science and humanism are equally important, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट था। उसके बाद से देख लेते हैं यहाँ पर जो 63 नंबर वाला क्वेश्चन था वो था a many sided personality means क्या होता है, ठीक है, पैसेज को पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा। तो उसके बेस्ड पर यहाँ पर दोस्तों a person having varied interest, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। नेक्स्ट था दोस्तों give antonyms of the following transparent, transparent का एंटोनिम्स बताना था, तो क्लियर, ओपेक और यहाँ पर क्लियर, ओपेक और यहाँ पर दोस्तों एंटोनिम्स इसका बताना था ना, तो एंटोनिम्स मतलब ट्रांसपेरेंट मीन्स क्या होता है, पारदर्शी होता है, तो ऑब्वियस, लिम्पिड और क्लियर, ठीक है, इसका मतलब ही पारदर्शी होता है। तो एंटोनिम्स पूछा था, तो ओपेक मीन्स होता है अपारदर्शी, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से पूछा था दोस्तों सिनोनिम्स से क्वेश्चन, तो यहाँ पर फेमस का सिनोनिम्स पूछा था, तो फेमस का सिनोनिम्स आप लोग का पॉपुलर हो जाएगा, option number D right answer था। उसके बाद से यहाँ पर रीजनिंग से क्वेश्चन पूछा था, यहाँ पर पक्षी विज्ञान अगर संबंधित है पक्षी से, तो नृविज्ञान संबंधित होगा किससे, तो मानव से होगा, तो option number D right answer था। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर कोडिंग डिकोडिंग वाला क्वेश्चन था, तो इसका जो राइट आंसर था दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ओके, उसके बाद से यहाँ पर ब्लड रिलेशन से था, तो ये बुआ हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद से यहाँ पर कैलेंडर से क्वेश्चन था, तो पाँच सोमवार पढ़ेंगे अगस्त महीने में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही था। उसके बाद से नेक्स्ट था यहाँ पर दोस्तों आ, कौन सा मेल नहीं खाता, तो यहाँ पर तेल नहीं मेल खाता, ऑप्शन नंबर डी। ये बाकी तीन जो हैं ये दूध से रिलेटेड हैं, बाकी ये तेल नहीं रिलेटेड है इससे, तो ऑप्शन नंबर डी ही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये था करंट से, कौन सी भारतीय दूरसंचार कंपनी विश्व की पांचवी सबसे मजबूत ब्रांड है, तो यहाँ पर रिलायंस जियो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों bold bamboo oasis on lands in drought परियोजना हाल ही में भारत के किस राज्य में शुरू की गई, तो राजस्थान में शुरू की गई, तो option number C right answer था।
नेक्स्ट था दोस्तों, कोवैक्स योजना के अंतर्गत कोविड नाइन्टीन की मुफ्त वैक्सीन पाने वाला पहला देश कौन बना? तो घाना बना, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर, निम्न में से किस शहर में लाइट हाउस परियोजना का क्रियान्वयन नहीं हुआ है? तो ये दोस्तों आप लोगों का पटना सही हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट देख लेते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ दिया है उस भारतीय पहलवान का नाम क्या है जिस पर हाल ही में डोपिंग के लिए दो साल का प्रतिबंध लगाया गया है? तो दोस्तों सुमित मलिक हो जाएंगे, बिल्कुल राइट आंसर। ओके, उसके बाद से देख लेते हैं नेक्स्ट, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का ये रहा, यहाँ दिया है भारत का वह कौन सा प्रथम राज्य है जहाँ end to end e cabinet प्रणाली लागू की गई है? तो दोस्तों ये हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट था, किस भारतीय मंत्रालय द्वारा हाल ही में 2019-20 के लिए UDISE शुरू किया गया है? तो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। उसके बाद से नेक्स्ट था दोस्तों, अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी अमेरिकी महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? तो वो सिरसा बांदाला हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन जो था वो था दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित सुपैस भारत में किस न्यायालय के लिए शुरू किया गया? तो सर्वोच्च न्यायालय के लिए शुरू किया गया। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था दोस्तों, कितने भारतीय राज्य नेपाल से सीमा साझा करते हैं? तो पांच भारतीय राज्य जो हैं वो नेपाल से साझा करते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था, निम्न में से कोस्टा रिका की राजधानी क्या हो जाएगी? तो ढाका बांग्लादेश का है, दिल्ली भारत का है, तो यहाँ पर दोस्तों बीजिंग जो है चीन की है, तो बचा कौन? सारजोस। तो ये कोस्टा रिका की राजधानी हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर था, यही अलग दिख रहा था, ठीक है। नेक्स्ट था, स्मार्टफोन निर्माता वीवो ने किस क्रिकेट खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो यहाँ पर Virat Kohli, option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, वीवो के ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट था, भारत के संविधान के अनुसार लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या क्या थी, क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच सौ बावन जो है लोकसभा की अधिकतम सीटों की संख्या। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन था, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो चौदह सितंबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था, सार्क का सदस्य देश नहीं है, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का म्यांमार सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ये सार्क का सदस्य देश नहीं है। बाकी बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान ये आप लोगों का सार्क का सदस्य देश है। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट था, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की आधिकारिक भाषा निम्न में से क्या हो जाएगी? तो मलयालम और इंग्लिश बोली जाती है, तो यहाँ पर मलयालम दिया था तो यही सही हो जाएगा, option number A. Okay, next था, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों का ओणम किस भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश का सांस्कृतिक उत्सव है? तो केरल का हो जाएगा, option number A right answer था। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे नज़दीक है? तो ये हो जाएगा बुध। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम एशियाई कौन थे? तो दोस्तों यहाँ पर रविंद्रनाथ टैगोर, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का था, निम्न में से किस संस्था पर स्थान पर अजंता एलोरा की गुफाएं स्थित है? तो औरंगाबाद, ठीक है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद में, ये ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, अजंता गुफा स्थित है। उसके बाद से यहाँ पर दोस्तों कुछ साइंस से क्वेश्चन थे, ठीक है, और यहाँ पर कुछ साइंस से क्वेश्चन थे और यहाँ पर ये आप लोगों का हिंदी का गद्यांश दिया है, ठीक है।
इस पर क्वेश्चन थे, तो पाँच पाँच क्वेश्चन थे। तो यहाँ पर इस गद्यांश को आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों 91 टू 95 क्वेश्चन मैं करवा दे रहा हूँ, ठीक है। तो 91 का जो करेक्ट आंसर था दोस्तों, विश्व शांति की स्थापना के लिए सबसे आवश्यक है, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का अहिंसा और प्रेम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आवश्यक है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर, कठोर से कठोर हृदय को भी कोमल बनाया जा सकता है किसके द्वारा, अहिंसा के द्वारा। जब आप लोग गद्यांश को पढ़ोगे तो यहाँ पर दोस्तों अहिंसा के द्वारा आप लोगों का ये करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ओके। उसके बाद से नेक्स्ट था दोस्तों, किसी भी राष्ट्र के स्वर्णिम युग के प्रमुख तत्व कौन कौन होते हैं, तो सुख शांति और रचनात्मक कार्य होते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट था, नितांत शब्द का उपयुक्त पर्याय क्या होगा, तो इसका पर्याय होगा दोस्तों बिल्कुल option number A right answer था। उसके बाद से नेक्स्ट था, विश्व में शांति क्यों आवश्यक है, तो यहाँ पर उत्तमोत्तम रचनात्मक कार्य के लिए, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का। उसके बाद से नेक्स्ट गद्यांश देखते हैं, तो ये साइंस पर, साइंस से रिलेटेड था, ठीक है। तो यहाँ पर 96 टू 100 क्वेश्चन था, टोटल फाइव क्वेश्चन इससे थे। तो यहाँ पर 96 का दिया था, वैज्ञानिक चिंतन पद्धति ने मनुष्य का सबसे बड़ा उपकार यह किया है कि उसकी मुक्ति, उसे मुक्ति मिली किससे, तो भ्रमपूर्ण रूढ़िवादी विचारधारा से, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था दोस्तों, विश्व के परिवारवत लगने का प्रमुख कारण क्या है, तो यातायात एवं संचार साधनों का विकास, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट था, हस्तामलक शब्द से अभिप्रेत है, तो यहाँ पर स्पष्ट और अनायास बोधगम्य हो गया, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था दोस्तों, वैज्ञानिक चिंतन पदबंध से आशय क्या है, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का यहाँ पर स्वस्थ एवं संतुलित चिंतन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर। उसके बाद से जो लास्ट क्वेश्चन था इस गद्यांश पर बेस्ड, तो वो था दोस्तों, विज्ञान मानव की सबसे बड़ी शक्ति इसलिए कही गई है क्योंकि इसके बल से मनुष्य जो है वो सभी भौतिक सुख सुविधाओं से संपन्न है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल मैंने हंड्रेड क्वेश्चन करवाए, जो कि दोस्तों 24 अगस्त को ये SHIFT- 1 में ये पेपर आया हुआ था, जिसका Paper Code है H, ठीक है। तो इस पेपर को मैंने जितने भी SHIFT- 1 में जितना भी क्वेश्चन दिया था उसका मैंने आंसर बताया, ताकि आप लोगों को सही अंदाज़ा लग सके कि आप लोगों का कितना जो है नंबर आ रहा है, ठीक है। तो वैसे ऑफिशियल साइट पे जो आंसर की है जब आ, आ जाएगा तो मैं पूरा इस पेपर को SHIFT- 1 और SHIFT- 2 के पेपर को मैं पूरा पूरा सॉल्व करवा दूँ करवा दूंगा, ठीक है, एक लाइन से सारे क्वेश्चन को, ठीक है। तो तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। और अगर अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, ताकि आप लोगों को समय समय पर वीडियो मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।